swati maliwal मारपीट मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सहयोगी विभव कुमार की जमानत याचिका कोर्ट ने खारिज कर दी है। उन्होंने तीस हजारी कोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन जज ने उन्हें राहत देने से इनकार कर दिया। विभव कुमार पर बीती तेरह मई को दिल्ली में मुख्यमंत्री आवास पर swati maliwal के साथ मारपीट करने का आरोप है। दिल्ली की एक अदालत की ओर से विभव की अग्रिम जमानत याचिका खारिज होने के बाद दिल्ली पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। कोर्ट के एक आदेश के बाद उन्हें चौबीस मई को चार दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया था। विभव कुमार मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सहयोगी हैं। उन पर आरोप है कि उन्होंने तेरह मई को सीएम आवास में swati maliwal के साथ बदसलूकी की और मारपीट की है। swati maliwal की शिकायत पर दिल्ली पुलिस ने विभव को गिरफ्तार कर लिया था। अभी विभव चार दिनों की न्यायिक हिरासत में हैं। इससे पहले तीस हजारी कोर्ट ने उन्हें पांच दिनों की पुलिस हिरासत में भेजा था। पुलिस की माने तो विभव ने मुंबई जाकर अपना फोन फॉर्मेट किया और सबूतों के साथ छेड़छाड़ की भी आशंका है। राष्ट्रीय महिला आयोग यानी एन सी डब्ल्यू ने दावा किया है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पूर्व सहयोगी विभव कुमार को swati maliwal के मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचने के बाद वहां बुलाया गया था। आयोग ने इस बाबत ब्यौरा मांगा है कि आम आदमी पार्टी सांसद swati maliwal के साथ दुर्व्यवहार करने के आरोपी विभव को किसके निर्देश पर बुलाया गया था। एन सी डब्ल्यू ने सोमवार को जारी विज्ञप्ति में कहा कि इससे पहले तेरह मई दो हज़ार चौबीस को जारी एक वक्तव्य में उसने एक मीडिया पोस्ट का स्वतः संज्ञान लिया था कि दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष swati maliwal ने अरविंद केजरीवाल के निजी सचिव पर अपने साथ मारपीट करने का आरोप लगाया। खबर के मुताबिक दिल्ली महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष swati maliwal ने आरोप लगाया कि कुमार ने उन पर हमला किया था। एन सी डब्ल्यू ने खुलासा किया है कि मालीवाल के मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचने के बाद विभव कुमार को वहां बुलाया गया था। जिन परिस्थितियों में और जिस किसी के निर्देश पर कुमार को बुलाया गया था, उसे स्पष्ट करने के लिए एन सी डब्ल्यू ने मुख्यमंत्री सहित सभी शामिल व्यक्तियों की कॉल डिटेल रिकॉर्ड यानी सी डी आर की जांच करने को कहा है। इस मामले में आगे जो कुछ भी होगा हम आपको बताते रहेंगे।